Shivani art classes में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल जो एक समीक्षावादी चित्रकार रहे हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलता है, तो चलिए आज इनके विषय में जानते हैं इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करेंगे। इस वीडियो में बहुत ही कम समय में हम इनके विषय में इम्पॉर्टेंट चीज़ें जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल के विषय में जानकारी। प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल जो हैं ये एक समीक्षावादी चित्रकार रहे हैं और इनका जन्म, ठीक है, ध्यान दीजिएगा बात पर, इनका जन्म जो हुआ 1 मार्च 1925 बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ। इम्पॉर्टेंट है, हम वही बताएंगे जो बिल्कुल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, तो इसको आप ध्यान दीजिएगा। इनका जन्म, प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल का जन्म 1 मार्च 1925 बस्ती उत्तर प्रदेश में हुआ। बात करें इनके निधन की तो 3 सितंबर, ठीक है, इनका निधन जो हुआ 3 सितंबर 2016 इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इनका निधन, प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल का जब निधन हुआ तो 3 सितंबर 2016 में इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में। अब इनकी शिक्षा को देखते हैं। इन्होंने केपी इंटर कॉलेज इलाहाबाद से शिक्षा ग्रहण की है। स्नातक इलाहाबाद विश्वविद्यालय, ठीक है, स्नातक इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से किया है। और इनके कलागुरु कौन रहे हैं इसको भी ध्यान दीजिएगा। इनके कलागुरु जो हैं सुखवीर सिंह सिंघल। इनके कलागुरु कौन रहे हैं? सुखवीर, ठीक है, दिखाती हूँ। इनके कलागुरु यानी कि प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल के जो कलागुरु रहे हैं सुखवीर सिंह सिंघल तथा क्षितींद्रनाथ मजूमदार, ठीक है। शिक्षण कार्य देखें तो 1948 से काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी से इन्होंने शिक्षण कार्य किया। 1987 से इलाहाबाद विश्वविद्यालय में समय समय पर व्याख्यान इनका जारी रहा, ठीक है। 1987 में इलाहाबाद से विश्वविद्यालय में, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में समय समय पर व्याख्यान जारी रहा। और अगर अन्य इनके उल्लेखनीय कार्य देखें तो उनमें है 1946 में इन्होंने बंगाल की वॉश शैली में कार्य किया, ठीक है। 1946 में रामचंद्र शुक्ल ने बंगाल की वॉश शैली में कार्य किया है। और 1948 से 64 तक पाश्चात्य आधुनिक कला प्रवृत्तियों का अध्ययन भी इन्होंने किया और स्वयं का भी इसमें प्रयोग किया है, ठीक है।
तो इन्होंने 1948 से चौंसठ तक पाश्चात्य आधुनिक कला प्रवृत्तियों का अध्ययन किया एवं स्वयं का भी प्रयोग किया। नेक्स्ट पॉइंट जो है 1956 1962 तक काशी शैली को जन्म दिया। तो क्वेश्चन एग्जाम में आपका बनता है कि काशी शैली को जन्म किसने दिया, तो प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल ने। नेक्स्ट है 1973 वाराणसी में समीक्षावाद की स्थापना किसने की थी? रामचंद्र शुक्ल ने। ये सभी एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसी को मैं आपको प्रोवाइड करा रही हूँ। तो पुस्तकें पुस्तकें देखते हैं, इन्होंने प्रमुख पुस्तकें कौन-कौन सी लिखी हैं। कला दर्शन, ठीक है, कला दर्शन इन्होंने लिखा है। और कला और आधुनिक प्रवृत्तियाँ किसकी हैं? रामचंद्र शुक्ल की हैं। नवीन भारतीय चित्रकला पद्धति किसकी है? रामचंद्र शुक्ल की है। चित्रकला का रसास्वादन, चित्रकला का रसास्वादन, चित्रकला का रसास्वादन रामचंद्र शुक्ल की है। पश्चिमी आधुनिक चित्रकार रामचंद्र शुक्ल की है। नेक्स्ट इसी में हम और आगे देखते हैं, रेखावली, ठीक है, रेखावली भी इन्होंने ही लिखा है। रेखावली जो लिखी गई है रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखी गई है। कला प्रसंग रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखी गई है। शिल्प लोक रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखी गई है। आधुनिक कला में समीक्षावाद रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखी गई है। अब हम देखते हैं इन्हें कौन-कौन से सम्मान एवं पुरस्कार भी मिले हैं। पुरस्कारों से लेके अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल को कौन-कौन से पुरस्कार मिले हैं इसको हम देखेंगे। सबसे पहले इन्हें राज्य ललित कला अकादमी, ठीक है, उत्तर प्रदेश की फेलोशिप, इसको आप ध्यान दीजिएगा, राज्य ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश की फेलोशिप प्रदान की गई है रामचंद्र शुक्ल को, ठीक। उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी की फेलोशिप किसे दी गई है? प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल को 1996 में। फिर इन्हें कला भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। आईफेक्स दिल्ली द्वारा पुरस्कार दिया गया है। प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल पहले भारतीय चित्रकार हैं जिन्हें फ्रांस में भारतीय चित्रकला के लिए जीन ऑनर फ्रेगोनार्ड सम्मान दिया गया। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस कलाकार को सबसे पहले भारतीय चित्रकला के लिए जीन ऑनर फ्रेगोनार्ड सम्मान दिया गया है, तो वो हैं आपके प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल, और यही पहले भारतीय चित्रकार हैं जिन्हें कि फ्रांस में मिला है जीन ऑनर फ्रेगोनार्ड सम्मान। नेक्स्ट है इनका प्रसिद्ध चित्र देख लेते हैं। कुछ प्रसिद्ध चित्र है जिसमें कि जो एग्ज़ाम में कई बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर इनका जो फेमस चित्र है, शुक्ल जी ने जानवरों एवं पक्षियों के माध्यम से तत्कालीन बुराइयों की तरफ इशारा किया, जिसमें उनका प्रसिद्ध चित्र है कुर्सी में संकट। ठीक है, इनका प्रसिद्ध चित्र फेमस क्या है? कुर्सी में संकट। इस चित्र में एक उल्लू को कुर्सी पर बैठाया गया है। ठीक है, और पृष्ठभूमि में बारह उल्लुओं को तार पर दिखाया गया है। और नेक्स्ट है इनका कुछ और प्रमुख चित्र जिनमें है दंगाई छात्र, प्रेम प्रसून, पहाड़ी अभिसारिका, बारात, महालक्ष्मी, कागज की नाव, आपातकाल, अंतिम भोज, पश्चाताप, पराजय की पीड़ा, मौत की आंखें। तो ये थे रामचंद्र शुक्ल के कुछ प्रमुख चित्र। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? उम्मीद करती हूँ अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें। अगर अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन को आप पाने के लिए। एग्ज़ाम में जाने से पहले इन सभी इंपॉर्टेंट वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन निश्चित पूछे जाते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.